दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
हैं।
आज की सबसे पहली खबर, बिहार में कोरोना को लेकर लगाए गए सभी प्रतिबंध हटाए गए। जी हां, सबसे बड़ी खबर, बिहार सरकार ने कोरोना की स्थिति की समीक्षा के बाद एक बड़ा फैसला किया है। बिहार में कोरोना को लेकर लगाए गए सभी प्रतिबंधों को हटा लिया गया है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद इसकी जानकारी साझा की है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ट्वीट के माध्यम से इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण की वर्तमान स्थितियों की आज समीक्षा की गई। कोरोना संक्रमण में लगातार आ रही कमी को देखते हुए 14 फरवरी से अगले आदेश तक सभी प्रकार के प्रतिबंधों को हटा लिया गया है। अब कोविड अनुकूल व्यवहार एवं निर्धारित मानक संचालन प्रक्रिया के अनुपालन के साथ ही सभी गतिविधियां सामान्य रूप से संचालित होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में 4050 सामुदायिक हेल्थ ऑफिसर की होगी बहाली। जी हाँ, बिहार में 4050 सामुदायिक हेल्थ ऑफिसर की बहाली होगी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत इनकी बहाली होनी है। इससे राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाओं को पहुंचाने में सहायता मिलेगी। ये ग्रामीण क्षेत्रों में प्राथमिक स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचाने वाले स्वास्थ्य कर्मियों आशा का नेतृत्व करेंगे। स्वास्थ्य विभाग के स्वास्थ्य समिति द्वारा संविदा के आधार पर बहाली की प्रक्रिया शुरू की गई है। 936 पद अनारक्षित है, जबकि चार सौ निन्यानवे पद अनारक्षित महिलाओं के लिए निर्धारित किए गए हैं। विभाग के अनुसार सभी सीएचओ की बहाली के लिए BSc, post basic BSc nursing एवं जीएनएम योग्यता धारकों को अवसर दिया जाएगा। केंद्र या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थान से प्राप्त डिग्री ही मान्य होगी। तीन मार्च तक ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। आवेदन के साथ ही अनारक्षित पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग व आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग उम्मीदवारों को पाँच सौ रुपये एवं बिहार निवासी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति व महिला आवेदकों को ढाई सौ रुपये आवेदन शुल्क के रूप में ऑनलाइन भुगतान करना होगा। जो सीएचओ के पद पर पहले से कार्यरत है उन्हें पुनः आवेदन करने की जरूरत नहीं है। बड़ी खबर, अब बिहार में मरीजों के इलाज में नहीं होगी लापरवाही। इस अस्पताल में तीसरी आंख करेगी निगरानी, आने जाने वालों पर भी रहेगी नजर। जी हाँ, अनुग्रह नारायण मगध मेडिकल कॉलेज अस्पताल में अब मरीजों के इलाज के दौरान लापरवाही करने वाले कर्मी व चिकित्सक पर विशेष नजर रहेगी। इसके लिए अस्पताल के अलग अलग बिल्डिंग में लगाए गए कैमरे को दुरुस्त किया जा रहा है। ऐसे तो अस्पताल की पुरानी बिल्डिंग में वर्ष 2013-14 में ही कैमरे लगाए गए थे। इसके अलावा बनाए गए new emergency building, MCH building, NIT, BSc nursing सहित अन्य संस्थानों पर मिलाकर करीब डेढ़ सौ से अधिक सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। इनमें से आधे से ज्यादा न किसी कारण से खराब पड़े हैं। इससे कारण इसका लाभ समय पर नहीं मिल पा रहा था। मेडिकल अधीक्षक डॉक्टर प्रदीप कुमार अग्रवाल ने बताया कि आमतौर पर किसी मरीज के परिजन द्वारा किसी कर्मी के बारे में अगर शिकायत की जाती है तो सीसीटीवी कैमरे से फुटेज देख दोषी पर कार्रवाई की जा सकती है। इसके लिए अस्पताल में लगाए गए सभी कैमरों को दुरुस्त किया जा रहा है। अस्पताल के मुख्य स्थानों पर नाइट विजन हाई रेजुलेशन के लगाए जाएंगे। इससे अस्पताल में किसी भी घटना के दौरान अंदर आने वाले या यहां से जाने वाले लोगों पर भी नजर रखी जा सकेगी। अगली बड़ी खबर, आईपीएल 2022 में सबसे महंगे खिलाड़ी बने बिहार के ईशान किशन। मुंबई इंडियंस ने 15.25 करोड़ में खरीदा। जी हाँ, बिहार के लाल ईशान किशन एक बार फिर मुंबई इंडियंस के लिए बल्ला चलाएंगे। ईशान किशन 15.25 करोड़ की राशि के साथ आईपीएल के इतिहास में दूसरे सबसे महंगे भारतीय खिलाड़ी बने हैं और सबसे महंगे विकेट कीपर भी। अब तक सबसे महंगे खिलाड़ी युवराज सिंह जो कि 16 करोड़ के रहे हैं। आपको बता दें कि ईशान किशन का बेस प्राइस दो करोड़ रुपए था, यानी वे सात गुना से अधिक महंगे बिके हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में लंबी पड़ी ठंड, इस बार गर्मी पड़ेगी कम, तीन दिनों में चार डिग्री नीचे आएगा पारा। बीते साठ साल में जब जब चली है शीतलहर तब तब गर्मी ने कम झुलसाया है। जी हाँ, इस साल बिहार में मई जून में लोगों को उतनी गर्मी नहीं झेलनी पड़ेगी जितनी दोनों महीने में पड़नी चाहिए, क्योंकि बीते साठ वर्ष में जब भी प्रदेश में लंबे समय तक अत्यधिक ठंड और शीतलहर रही है तब तब मई में अधिकतम तापमान 40 से 41 डिग्री सेल्सियस तक ही पहुंचा है। लेकिन जब भी जनवरी में कम ठंड पड़ी है, मई में अधिक गर्मी पड़ी है। अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने के साथ ही बारिश भी कम हुई है। वहीं अधिक ठंड पड़ने पर मई में तापमान के बढ़ते ही बारिश हुई है तथा अधिकतम तापमान भी तेजी से कम हुआ है। इस कारण माना जा रहा है कि इस साल मई जून में पड़ने वाली गर्मी से लोगों को राहत मिलेगी। अगली बड़ी खबर, सीबीएसई टर्म टू की पहले कोरोना टीका के दोनों डोज की देनी होगी जानकारी। जी हाँ, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के टर्म टू के पहले सभी बोर्ड परीक्षार्थियों को कोरोना टीका लेना अनिवार्य कर दिया गया है। टीका लेने के बाद परीक्षा के पहले इसकी जानकारी सीबीएसई को देनी है, क्योंकि टर्म टू के पहले बोर्ड द्वारा सभी स्कूलों से इसकी जानकारी मांगी जाएगी। इसके लिए बोर्ड द्वारा एक फॉर्मेट तैयार किया जा रहा है। इसमें दसवीं और बारहवीं के सभी परीक्षार्थियों के टीका लेने की जानकारी देनी होगी। इसमें छात्र के रोल नंबर के साथ ही उनके टीका लेने की तिथि भी देनी होगी। ज्ञात हो कि कोरोना संक्रमण से बोर्ड परीक्षार्थियों का बचाव हो, इसके लिए 18 साल तक के बच्चों को कोरोना टीका लगवाना है। इसमें नौवीं से बारहवीं तक के ज्यादातर बच्चे शामिल है। अगली बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले एक सौ चौहत्तर नए संक्रमित, ग्यारह जिलों में एक भी नहीं मरीज। जी हाँ, बिहार में कोरोना जांच अभियान के तहत पिछले 24 घंटे में नए संक्रमित की संख्या कम होकर 200 से कम हो गई है। आपको बता दें कि बिहार में पिछले 24 घंटे में एक सौ चौहत्तर नए संक्रमित मिले हैं। वहीं ग्यारह जिलों में एक भी कोरोना का नए संक्रमित मरीज नहीं मिला है। इनमें अररिया, अरवल, बांका, कैमूर, खगड़िया, लखीसराय, मधुबनी, मुंगेर, नालंदा, शेखपुरा एवं शिवहर शामिल है। एक दिन पूर्व राज्य में दो सौ छत्तीस नए संक्रमित मिले थे।
अगली बड़ी खबर, बिहार में बच्चों को गोद लेना अब होगा आसान, बदल गए हैं नियम, सिर्फ करना होगा ये काम। जी हाँ, बच्चों को गोद लेना आसान हो गया है। माता पिता को अब कोर्ट के कर नहीं लगाने पड़ेंगे, न्यायालय की प्रक्रिया और इंतजार से छुटकारा मिल गया है। बता दें कि किशोर न्याय अधिनियम 2021 में कोर्ट के बदले अब डीएम को बच्चों को गोद देने का अधिकार दे दिया गया है। जानकारी हो कि कोरोना काल में कोर्ट से अनुमति नहीं मिलने पर कई बच्चों को गोद नहीं दिया जा सका है। बता दें साल 2019 तक 250 से अधिक बच्चों को गोद दिया गया था। कोरोना काल में बच्चों को गोद देने की संख्या 100 तक ही सिमट रह गई है। इससे विशेष दत्तक ग्रहण संस्थानों में अनाथ बच्चों की संख्या बढ़ती जा रही है। इस संबंध में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा राज्यों को नियम बनाने के लिए प्रक्रिया की जा रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार में 241 किलोमीटर लंबा राम जानकी मार्ग अब चार लेन बनेगा, 5000 करोड़ रुपए आएगा खर्च। जी हाँ, भाजपा के राज्यसभा सांसद एवं बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी के एक प्रश्न के जवाब में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने राज्यसभा में बताया कि बिहार में राम जानकी मार्ग की कुल लंबाई 241 किलोमीटर की है। इस पर अब चार लेन का रोड बनेगा। इस पर 5000 करोड़ रुपए खर्च होंगे। नितिन गडकरी ने बताया कि राम जानकी मार्ग बिहार के मेहराना से शुरू होकर सिवान, मसरक, चकिया, सीतामढ़ी, बित्ता मोड़ से गुजरता है और जनकपुर में समाप्त होता है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बीमार पशुओं के इलाज के लिए एक फोन काफी, गांव तक पहुंच जाएगा पशु अस्पताल। जी हां, पशुपालकों को अब पशु अस्पताल की दौड़ नहीं लगानी होगी। एक फोन कॉल पर सुदूर गांवों में उनके दरवाजे पर ही पशुओं का इलाज हो सकेगा। इसके लिए मोबाइल पशु चिकित्सा क्लिनिक चलाए जाएंगे। आपको बता दें कि राज्य में 307 मोबाइल वेटरनरी सर्विस यूनिट जिलावार संचालित किए जाएंगे। संचालन आदि का मसौदा तैयार है। इसे सरकार की मंजूरी मिलते ही आउटसोर्स पर स्टाफ की नियुक्ति कर दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, जर्मनी की कंपनी पटना तारामंडल कर रही है डिजिटलाइज, अब और दूर तक कर पाएंगे अंतरिक्ष दर्शन। जी हाँ, हम अपने अंतरिक्ष को और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। इसके अलावा अंतरिक्ष को गहराइयों को समझने, सौरमंडल के सभी ग्रहों और उनकी कक्षाओं को जानने और खगोल को और बेहतर तरीके से समझने का मौका मिलेगा। दरअसल पटना के तारामंडल को विकसित करने का काम शुरू कर दिया गया है। जर्मनी कंपनी कालाजाइज को इसकी जिम्मेदारी मिली है। आधुनिकीकरण के अंतर्गत यहाँ के प्रोजेक्शन सिस्टम को पूर्ण रूप से डिजिटलाइज किया जाएगा। इसमें थ्री के साथ ही टू शो आदि भी दर्शक देख सकेंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में प्लस टू स्कूलों के विकास के लिए सरकार ने खोला खजाना, बनेंगे दो से तीन मंजिला भवन। जी हाँ, बिहार में पंचायत स्तर पर स्थापित उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए सोलह सोलह कमरों का दो तीन मंजिला भवन होगा और उसमें विद्यार्थियों के लिए अत्याधुनिक शैक्षणिक सुविधाएं उपलब्ध होगी। ये विद्यालय बिल्कुल कॉलेज जैसी सुविधाएं से लैस होगी, जहां पर छात्र छात्राओं के लिए बेहतर शैक्षणिक माहौल उपलब्ध होगा।
शिक्षा विभाग ने नए वित्त वर्ष के लिए 9,200 करोड़ रुपए खर्च करने का प्रस्ताव तैयार किया है और उस पर वित्त विभाग से सहमति ली जा रही है। बड़ी खबर, बिहार में गृह विभाग से मिली मंजूरी, अब पुलिस रेंज में खुलेंगे कई इकाइयों के दफ्तर, डिजाइन तैयार, मिलेगी तमाम सुविधाएं। जी हाँ, पुलिस की कई इकाइयों का विस्तार होगा। स्पेशल ब्रांच और सीआईडी के बाद दूसरी इकाइयों के दफ्तर भी फील्ड में खोले जाएंगे। गृह विभाग ने इसके लिए संयुक्त भवन के निर्माण की इजाजत दे दी है। भवन कैसा होगा इसका डिजाइन भी तय कर लिया गया है। इसे भविष्य की जरूरतों को देखते हुए बनाया जाएगा ताकि इकाइयों के दफ्तर के लिए जगह की कमी आने न जाए। अगली बड़ी खबर, बिहार में खादी, हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट्स के ब्रांड एम्बेसडर बनेंगे बीजेपी सांसद मनोज तिवारी, बैठक में बनी सहमति। जी हाँ, बिहार के खादी, हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट्स को प्रोत्साहित करने में जुटे बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन के नेतृत्व में राज्य के इस पारंपरिक उद्योगों को एक बड़ी कामयाबी मिली है। भोजपुरी सिंगर और स्टार मनोज तिवारी बिहार के खादी, हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट के ब्रांड एम्बेसडर बनकर इसे देश दुनिया में प्रोत्साहित करेंगे। शनिवार को उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन, उद्योग विभाग के वरिष्ठ अधिकारी और भोजपुरी कलाकार व सांसद मनोज तिवारी के बीच बैठक में इस पर सहमति बनी है। और अंत की बड़ी खबर,
खबर बिहार में नौ नए सैनिक स्कूल खुलेंगे। देश भर में पीपीडी मोड के तहत सौ स्कूल खोलने की तैयारी। जी हाँ, बिहार में एजुकेशन सेक्टर को लेकर एक अच्छी खबर है। राज्य के अंदर नौ सैनिक स्कूल खोलने की तैयारी हो रही है। यह नए सैनिक स्कूल पीपीडी मोड में खोले जाएंगे। दरअसल केंद्र सरकार ने देश भर में सौ सैनिक स्कूल खोलने का फैसला किया है। यह सभी राज्य सरकार या प्राइवेट सेक्टर के साथ पीपीडी मोड में खोले जाएंगे। कुछ स्कूलों को एनजीओ के साथ करार कर भी संचालित किया जाएगा। आपको बता दें कि बिहार में सैनिक स्कूल खोलने के लिए कुल पंद्रह आवेदन मिले हैं, इनमें से नौ को सही पाया गया है।
आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार सरकार द्वारा 14 फरवरी से सभी तरह के प्रतिबंध हटाने का फैसला सही है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।